नमस्कार साथियों, एक बार फिर आप सभी का esmartereveryday चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ministry of social justice and empowerment के द्वारा देश में पहली बार यहां पर यशस्वी स्कॉलरशिप योजना का यहां पर शुभारंभ किया गया है, जिसके तहत यहां पर 15,000 स्टूडेंट को लाखों रुपए यहां पर स्कॉलरशिप दिया जाएगा। ठीक है, और यहां पर दोस्तों इस योजना के बारे में यहां पर दोस्तों ट्विटर के द्वारा भी यहां पर इन्फॉर्म करके यहां पर बताया गया है और इसी के बारे में मैं आपको कंप्लीट जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ कि आप जो है pm yashasvi yojana के लिए कैसे यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, जिसके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया भी चालू कर दिया गया है। ठीक है, कब तक आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है और कौन-कौन से यहाँ पर विद्यार्थी जो है इसमें यहाँ पर, यहाँ पर इस फॉर्म को यहाँ पर भर पाएंगे। ठीक है, तो वीडियो कंप्लीट देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और इसी प्रकार की ऐसी वीडियो पाने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर गूगल ओपन करना है, कोई भी ब्राउजर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे ऊपर आप देख सकते हैं आपको लिखना है ministry of social justice and empowerment और यहाँ पर दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन जो दिख रहा है इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, तो इस पर हमने क्लिक कर लिया। ठीक है, तो इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों हम पहुँच चुके हैं department of social justice and empowerment की ऑफिशियल वेबसाइट पे और यहाँ पर दोस्तों सेकंड ऑप्शन में ही आपको देखने को मिल जाएगा इसके रिगार्डिंग दोस्तों यहाँ पर नोटिस करके नोटिस रिलीज करके यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखने को मिल जाता है ऑफिशियल नोटिफिकेशन और यहाँ पर आप देख सकते हैं PM young achiever scholarship award scheme for vibrant India PM yashasvi, यहाँ पर क्लियर मेंशन है, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह हज़ार scholarship for OBC, EBC and DNT student. ठीक है, डीएनटी स्टूडेंट को ये मिलेगा, ओबीसी, ईबीसी और डीएनटी स्टूडेंट को ये स्कॉलरशिप लाभ ले पाएंगे। वहीं एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अदर बैकवर्ड क्लासेस, यहाँ पर आप देख सकते हैं इकोनॉमिकल बैकवर्ड क्लासेस ईबीसी और डी नोटिफाइड ट्राइब को ये इस स्कॉलरशिप का लाभ मिलने वाला है। वहीं बात करें ये जो है आपकी पेरेंट और गार्जियन का जो एनुअल इनकम है ढाई लाख से यहाँ पर ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे हैं या एलेवेंथ में पढ़ रहे हैं तो आप इसके स्कॉलरशिप के लिए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों एग्ज़ाम क्रैक करके आप जो है पंद्रह हज़ार स्टूडेंट में अगर आपका नाम आता है तो आपको दोस्तों यहाँ पर जो है अगर आप क्लास नाइन्थ में पढ़ रहे हैं तो आपको दोस्तों पचहत्तर हज़ार रुपये मिलेगा। अगर आप यहाँ पर क्लास इलेवेंथ में पढ़ रहे हैं तो आपको दोस्तों एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पर आपको दिया जाएगा और इसमें हॉस्टल, स्कूल और हॉस्टल फीस यहाँ पर इंक्लूड है। इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर मेरिट बेस्ड यहाँ पर सिलेक्शन यहाँ पर किया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों जो आपका टेस्ट है वाई टी टेस्ट होगा, यानी कि यशस्वी एंट्रेंस टेस्ट जो यहाँ पर एनटीए द्वारा कंडक्ट कराया जाएगा, यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा। और डिटेल जानने के लिए यहाँ पर आप इस पर क्लिक कर सकते हैं इस लिंक पे। मोड ऑफ एग्जाम की बात करें तो सीबीटी होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। वहीं फ्रेंड्स बात करें एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट, तो एप्लीकेशन दोस्तों ऑलरेडी यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर दोस्तों आप 26 अगस्त 2022 तक आपको यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आपको करना होगा, ठीक है। वहीं बात करें करेक्शन विंडो की, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यानी कि 31 अक्टूबर 2022 तक अगर आप किसी प्रकार की फॉर्म भरते समय कोई गलती कर देते हैं तो उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं, वो भी कब तक, 31 अक्टूबर 2022 तक। वहीं अब बात करें एडमिट कार्ड, तो एडमिट कार्ड जो आपका है 5 सितंबर 2022 को एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा। डेट ऑफ एग्जाम की बात करें तो यहाँ पर 11 सितंबर 2022 को यहाँ पर जो आपका एग्ज़ाम है ये कंडक्ट कराया जाएगा। अब बात करें डॉक्यूमेंट आपको कौन कौन से लगेंगे। देखिए यहाँ पर दोस्तों आपके पास जो भी स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर रहा है उसके पास दोस्तों वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए, पेरेंट्स का भी मोबाइल नंबर आप दे सकते हैं। इसके अलावा जो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और जो आप आधार कार्ड इसमें दे रहे हैं वो बैंक अकाउंट में यहाँ पर लिंक होना चाहिए। इसके अलावा इनकम सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर देना होगा। इसके अलावा बात करें यहाँ पर अब अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लिंक दिया गया है, इस लिंक पे आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो इस लिंक पर जैसे ही क्लिक करते हैं, ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आप आ चुके हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की वेबसाइट पे। और इसमें भी दोस्तों यहाँ पर PM young achiever scholarship award scheme for vibrant Indian के नाम से भी यहाँ पर कुछ चीज़ें यहाँ पर बताया गया है, पूरा यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा चीज़ यहाँ पर बता रखा है। और साइड में आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंफॉर्मेशन बुलेटिन यहाँ पर बता रखा है। इसके अलावा यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट हो गया, इसके अलावा रजिस्टर्ड हो गया, लॉगिन हो गया, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और department of social justice and empowerment यहाँ पर लिखा हुआ है। और जैसे कि दोस्तों आपको ऑनलाइन आवेदन करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्टर्ड करके एक ऑप्शन दिया गया है। सिंपली फ्रेंड्स आपको इस रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों एक पेज ओपन हो चुका है और यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो नाम है यहाँ पर आपको डालना है, ठीक है। इसके अलावा आपके पास एक वैलिड ईमेल आईडी है वो यहाँ पर आपको डालना है। अगर ईमेल आईडी नहीं है तो आप कुछ ही मिनटों में जीमेल से आप, आप अपना जो अकाउंट है वो बना सकते हैं। जीमेल आईडी पे जाके आपको क्रिएट अकाउंट करके आप नया अकाउंट एक बना लीजिएगा ईमेल, ठीक है। इसके अलावा डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालना है और यहाँ पर एक पासवर्ड यहाँ पर आपको बनाना है, ठीक है। और ये सारा कुछ डाल के आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर dear candidate you have send the application number to your email ID, kindly use the application number to complete the यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म। तो दोस्तों जो भी ईमेल आईडी डाला है उस पर दोस्तों यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर सेंड किया गया है। आपको जो भी ईमेल आईडी डाला है अपना जीमेल अकाउंट ओपन करना है। मैंने दोस्तों जीमेल अकाउंट यहाँ पर ओपन किया है जो मैंने जीमेल अकाउंट रजिस्ट्रेशन के दौरान डाला था। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आ गया है Y Y T at the rate N T A dot A C dot in की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं dear candidate your application number मुझे मिल चुका है और यहाँ पर दोस्तों पूरा यहाँ पर बता रखा है, ठीक है।
और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने दोस्तों कैंडिडेट लॉगिन में यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर जो मिला मुझे वो मैंने यहाँ पर डाल दिया और यहाँ पर जो पासवर्ड मैंने बनाया था वो डाल दिया। उसके बाद दोस्तों मैं सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं हम रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं। सबसे ऊपर यहाँ पर डैशबोर्ड देख सकते हैं, प्रोफाइल यहाँ पर देख सकते हैं, आपका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर दिखेगा। और यहाँ पर दोस्तों आप छोटा सा यहाँ पर आप देख सकते हैं application form non non not completed yet, please click here to complete it. तो आपको क्लिक here वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर बेसिक डिटेल यहाँ पर आपको भरना है, उसके बाद एड्रेस आपको भरना है, उसके बाद एग्जाम डिटेल, एजुकेशन डिटेल, फिर अदर डिटेल, उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट करना है, उसके बाद अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर यहाँ पर आपको करना है। ठीक है, पहले हम बेसिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर आपके पास जो आपने रजिस्ट्रेशन करते समय जो आपने अपना नाम दिया था वो ऑलरेडी यहाँ पर शो करेगा। नेशनलिटी दोस्तों यहाँ पर आपका शो करेगा, डेट ऑफ बर्थ शो करेगा। और यहाँ पर दोस्तों आपका जेंडर यहाँ पर सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपकी कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर आपको डोमिसाइल यहाँ पर सेलेक्ट करना है कि आप किस स्टेट के रहने वाले हैं। फादर नेम यहाँ पर डालना है, मदर नेम डालना है और यहाँ पर आइडेंटिटी टाइप में आइडेंटिटी टाइप की बात करिए तो दोस्तों इसमें आप यहाँ पर पासपोर्ट दे सकते हैं, आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, राशन कार्ड हो गया, स्कूल आईडी कार्ड भी यहाँ पर लगा सकते हैं। ठीक है, अगर आप आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आधार कार्ड का यहाँ पर नंबर यहाँ पर डालना है। आप जो भी जो भी आप आइडेंटिटी प्रूफ में जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करते हैं उसका यहाँ पर नंबर आपको डालना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आप डिसेबल्ड पर्सन है, उस कंडीशन में आपको येस और नो यहाँ पर करना है। ठीक है, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेकंड यहाँ पर ऑप्शन पे पहुंच चुके हैं जिसमें एड्रेस यहाँ पर आपसे फिल करने के लिए मांगा जा रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पर परमानेंट एड्रेस यहाँ पर आपको डालना है। ठीक है, अपना जो भी आपका कंप्लीट एड्रेस है इस बॉक्स में आपको कंप्लीट एड्रेस जो है वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और पिन कोड यहाँ पर डालना है। अगर परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है उस कंडीशन में छोटा सा बॉक्स दिख रहा है, इसको आपको टिक मार्क कर देना है। उसके बाद सारी डिटेल भरने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर जो है अपना एड्रेस फिल करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एग्जाम डिटेल आपसे पूछा जा रहा है कि आपका जो है यहाँ पर प्रीवियस यहाँ पर एग्जाम जो है यहाँ पर कौन सी क्लास में यहाँ पर पास किए थे, जैसे क्लास एट्थ हो गया और यहाँ पर क्लास टेंथ हो गया। तो जैसे कि दोस्तों इस योजना ये, ये जो स्कॉलरशिप है क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ वालों के स्टूडेंट के लिए है, तो प्रीवियस जो है आपका यहाँ पर जो डिटेल है वो यहाँ पर मांगा जा रहा है। तो क्लास एट्थ यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अगर नाइन्थ वाले स्टूडेंट कोई अभी प्रेजेंट में नाइन्थ क्लास में है तो, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। और आपका मीडियम जो है एट्थ में क्या था, हिंदी और इंग्लिश, वो आपको सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको सिटी सेलेक्ट करनी है, एग्जाम सिटी की आपका जो एग्जाम है कौन सी सिटी में आपको देना चाहते हैं तो वो आपको सेलेक्ट करना है। ठीक है, और यहाँ पर सेकंड आपको एग्जाम सिटी सेलेक्ट करना है, यानी कि थर्ड आपको सेंटर जो है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, सॉरी फोर्थ यहाँ पर सेंटर जो है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप जो है एजुकेशन डिटेल वाला ये ओपन हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं Class in which studying on the date of application, तो अभी जो है फ़िलहाल जो है आप कौन से क्लास में पढ़ रहे हैं वो आपको यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों स्कूल आपको बताना है, अगर आप नौवीं से पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर स्कूल आपको बताना है क्लास टेंथ का। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप किस सिटी से पढ़ रहे हैं, किस डिस्ट्रिक्ट से पढ़ रहे हैं वो आपको यहाँ पर देना है। जैसे कि यहाँ पर हमने लगा दिया बिहार लगा दिया, तो यहाँ पर आपको दोस्तों डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर ने, नेम ऑफ स्कूल आपको आ जाएगा, तो इस कैटेगरी में अगर आपको आपका नाम का स्कूल है तो ये आपको सेलेक्ट यहाँ पर कर लेना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपको परसेंटेज यहाँ पर डालनी है, ठीक है। और यहाँ पर मीडियम ऑफ स्टडी आपको बताना है, आप कौन से मीडियम से आप स्टडी कर रहे हैं, हिंदी इंग्लिश जो भी है आपका वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर अदर डिटेल यहाँ पर ओपन हो चुका है। और यहाँ पर दोस्तों आपका जो आपका फैमिली में आपको आपको बताना है कि आपके पेरेंट्स कितने यहाँ पर पढ़े लिखे हैं। अगर पढ़े लिखे नहीं हैं तो आपको यहाँ पर लास्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके अलावा यहाँ पर जो है पेरेंट का यहाँ पर ये बताना है कि आपका जो जो आपके पेरेंट्स है, गार्जियन है, वो किस में सर्विस करते हैं, बिजनेस करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या एग्रीकल्चर है या डिफेंस में है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एनुअल यहाँ पर इनकम बतानी है कि मोर देन यहाँ पर ढाई लाख से ज़्यादा है या मोर देन ढाई लाख से कम है। दोस्तों आपको बताना है कि आपके कितने भाई हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कितने आपकी सिस्टर हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको सेलेक्ट करना है क्या आपने कभी सेंट्रल का कोई भी यहाँ पर स्कॉलरशिप या स्टेट या सेंट्रल का कोई भी स्कॉलरशिप ले रहे हैं, उस कंडीशन में आपको यस या नो करना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ये है क्या आपके भाई बहन या कोई और यहाँ पर सिस्टर जो है आपके भाई बहन सिस्टर या कोई और स्कॉलरशिप इस यहाँ पर कोई भी स्कॉलरशिप योजना का लाभ ले रहे हैं तो उसको उस कंडीशन में आपको यस या नो पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर सेलेक्ट फाइल करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको सेलेक्ट फाइल करना है और अपना सर्टिफिकेट वगैरह जो है ये यहाँ पर अपलोड करना है। और यहाँ पर मैक्सिमम फाइल यहाँ पर आप देख सकते हैं डेढ़ के बी से ज़्यादा यहाँ पर डेढ़ सौ के बी से ज़्यादा यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स यहाँ पर फाइनल जो है जैसे ही आप अपलोड डॉक्यूमेंट करके यहाँ पर सारा चीज़ अपलोड कर देते हैं उसके बाद फोटो एंड सिग्नेचर वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और सिंपली दोस्तों आपको फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड करना होगा और ये अपलोड करके दोस्तों फाइनल जो फॉर्म है आपका दोस्तों यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। तो इसी स्टेप को आपको फॉलो करना है और यहाँ पर फॉर्म जो है आपका सफलतापूर्वक यहाँ पर सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इसी प्रकार की ऐसी ऑथेंटिक एंड जेन्युइन अपडेट के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है।